rainbow7 चैनल की ओर से मदन गोपाल का सतरंगी नमस्कार। कल Himachal cabinet की मीटिंग हुई और उसके पश्चात नई गाइडलाइन जारी की गई। हम इस video में tourism sector से रिलेटेड गाइडलाइन है उसकी बात करेंगे, लेकिन उसमें बहुत सारे कन्फ्यूज़न है, उसमें जो कमियां है जिसको देखते हुए यदि इनमें सुधार नहीं किया गया तो Himachal का जो tourism sector है वो एक बार अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्ट रूप से Lockdown की ओर चला जाएगा। tourist है दूसरी तरफ डाइवर्ट हो जाएगा। तो वो कमियां क्या रही वो इस video में हम बताएंगे। और tourist और साथ में tourism इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं, इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और सरकार से आग्रह है कि इस जो दो तीन कन्फ्यूज़न है उनको आप दूर कीजिएगा जितना जल्दी हो सके। पहला कन्फ्यूज़न है पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन को लेकर। आपने कहा कि पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन night Curfew के दौरान चालू रहेगा, लेकिन tourist मान लीजिए पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का यूज़ करते हुए बस स्टैंड पहुंच गया है दिल्ली से मनाली, शिमला, कहीं भी Himachal में, और रात्रि को वह अपने होटल कैसे जाएगा, क्योंकि आपने और किसी प्रकार के जो व्हीकल है उनको अलाउड नहीं किया गया, यानी उनको टैक्सी नहीं मिलेगी होटल जाने के लिए। तो होटल कैसे वो पैदल जाएगा इतनी ठंड के अंदर? वैसे ही Himachal के अंदर तापमान नीचे रहता है। दूसरा कन्फ्यूज़न है, यदि वह पैदल जाएगा, पुलिस है उसको अनावश्यक रूप से उसकी गहन पूछताछ की जाएगी और उसको परेशान भी किया जा सकता है। ऐसे में जो tourism है वो नीचे जा सकता है। कृपया इस कन्फ्यूज़न को दूर करें। नेक्स्ट तीसरा कन्फ्यूज़न बात करें, उससे पहले E-Pass Himachal गवर्नमेंट ने समाप्त कर दिया है, जैसा कि ये अभी मैंने चेक किया है इस साइट के ऊपर। और उसके अलावा tourist ये पूछ रहा है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप जो बॉर्डर है वहाँ पर दिखाने होंगे, यानी कि 2 डोज वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट या आरटीपीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट या रैपिड एंटीजन टेस्ट, तीनों में से कौन सा चाहिएगा वो आपने क्लियर नहीं किया है। यह सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न है। यह है मुद्दा जो मैं अभी बताऊंगा, सबसे बड़ा और सबसे नुकसानदेह हो सकता है Himachal tourism इंडस्ट्री को, क्योंकि tourism इंडस्ट्री है वो 26% जीडीपी का इसी से प्राप्त होता है। इतना बड़ा रेवेन्यू और रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत कम। कैसे? इस साइट पर लेटेस्ट न्यूज़ वाले सेक्शन को खंगालेंगे तो पुरानी न्यूज़ मिलेगी। जब हम इस पर हमने संपर्क करने का प्रयास किया 5 बजे के बाद, क्योंकि अतिथि है, मेहमान है, आने की तिथि मालूम नहीं है, वो कभी भी आ सकता है, कभी भी कॉल कर सकता है। आपने साइट पर नंबर दिए गए हैं, उसका कोई रिप्लाई नहीं आता है। तो ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए tourist की लिए कि वो दिन चौबीस घंटे संपर्क कर सके और लेटेस्ट अपडेट प्राप्त कर सके, जिससे उसके यात्रा कार्यक्रम बनाने में सुविधा रहे और लेटेस्ट जानकारी, मान लीजिए स्नोफॉल की है, नई गाइडलाइन की है या कोई भी लैंडस्लाइड हुआ है, उसकी जानकारी टूरिज्म डिपार्टमेंट के थ्रू हो सके। ये आज का ही मैंने वीडियो शूट किया है, छः जनवरी का है और पाँच बजे के बाद है, कोई रिप्लाई नहीं आया है। हिमाचल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि ऐसा कोई नंबर जारी करे जो तीन सौ पैंसठ दिन और चौबीस घंटे एक्टिव रहे और टूरिस्ट के जितने भी क्यूरी है उनका समाधान हो सके। समाधान होने के बाद यहाँ जो भी टूरिस्ट आएगा, क्योंकि यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं कि एक बार यहाँ आ गया तो वो बार बार आना चाहेगा। तो सरकार की इस जो मैंने खामियां बताई है, कंफ्यूज बताए हैं, मैं चाहता हूं कि दूर करें और जो टूरिज़्म से जुड़े हुए व्यक्ति है इसको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और टूरिस्ट है हमारी हेल्प करे इस आपकी आवाज़ को बुलंद करने के लिए। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।